हाला सुडेंट्स मेना नाम दॉक्टर गजिन पुरहीत और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहाँ पर मैं वीडियोज अप्लोड करता हूँ इस मैथड के अंदर हम क्या करने वाले हैं मैं आपको कॉष्ण के तूर समझाने की कोशिश करूँगा फिर आपको यह जो स्टेप से यह बहुत एजिली समझ में आएगी सुन अगर हमारे पास कोई भी कॉष्ण दे रिखा है और आप से बोला देखो एक्जाम में आप से बो दिया है, आप में आपको यह करना यह जब हमारे पास एक्जाम आथाएं करना यह हमारे पास क्योंति का करना है अब अब इस original question को सबसे बहुत करेंगे, fit करेंगे, ना, इसको भी हमारे पास बोलाएगा है, विससे इस question में बोलाएगा, इस state line fit करने है, आपको अगर second degree पहरा बोलाएगा, तो भी फिर आपको fit करना पड़ेगा, तो normally इस question straight line fit वाले ही आते हैं, क्योंकि उस वाले कैस में calculation बहुत जादा लंबी हो जाती ही, तो हम क्या करेंगे, सुनिया पर हमारे पास यह data given है, और यह हमारे पास total yearly हमारे पास sales आगे, क्योंकि हम ने इन सबको जोड लिया, जो भी हमारे पास quarter की sales जरहें की हम जोड लेगा, और इसको यहाँ पर हम लिख लेंगे, अब सुनिया पर quarterly averages हमारे पास कहाँ इसको divided by तो हमारे पास सुनिया इसका quarterly average हाजा जाएगा, अब यहाँ पर कहा करना है, सुन हमें चुकि इसको स्टेट लाइन में फिट करना तो इसकी जो सेंटर वेल्यू है वह हमारे पास क्याएगी यह हमारे पास वेल्यू होगी अब हमें क्या करना है सुन यहां पर इन सब की वेल्यू निकालना यह तो हम क्या कर यह एक्स दे रिखा है इसका पूरा हम कर लें पर बैटर है कि हम यहां पर डिविशन वाला कंसेट भी उस करेंगे तो 1984 को यहां पर टी है इसमें 1984 को माइनस माइनस 1 0 & 1 & 2 आ जाएगा यह एक हो जाएगा और इसमेशन यहां से बहुत इजी हो जाएगा 280 अपॉन N पास के इतना है यहां से एक ही वेल्यू आ जाएगा 56 इस टाइप से हमारे हमारे पास y दिर्खें दोनों को multiply करेंगे दिया जाएगा इस्विन x स्कॉर हमारे पास y की value हमारे पास यहाँ पर कितनी आरे 120 हा रहे है और a की value हमने यहाँ पर निकाले ली तो यह आएगा हमारे पास 56 और चुक्कि summation x 0 जीरो है यह तो हमारे पास 0 ही हो जाएगा and सुन प्लस b summation x square तो यह हमारे पास 10b हो जाएगा तो b की value हमारे पास यहां पे क्या जाएगी सुन 12 हो जाएगी तो सुन a और b की value हमारे पास आगए यह a और b की value उठा के हम यहां रखेंगे जो भी हमारे पास state line रही तो y is equal to तो हमारे पास क्या था सुन a plus b x होता तो y is equal to a की value हमारे पास 56 है b की value हमारे पास 12 है तो सुन यह हमारे पास क्याएगी एक trend line आ जाएगी अब यह trend line में आप क्या करना है सुन x की value put कर देजाए तो x की value minus 2 put करेंगे तो हमारे पास यहां पे 1982 का जो यह quarterly average आ जाएगा वह हमारे पास यह आ जाएगा राइट है ना सुन quarterly average आएगा यहाप है पहले 35 था according to the data अब हम ट्रेंड के हिसाब से यहां पर क्या गया है सुन 32 आगा राइट इसे लाप से x की value minus 1 रखेंगे तो 44 आएगा x की value 0 रखेंगे तो 56 तो यह हमारे पास क्या है इसकी ट्रेंड वेल्यू आ जाएगे अब आपको यह समझने की जरूत है यहाप है कि 32 44 56 68 80 यह हमारे पास क्या आगा एक quarterly average आ पर सुन आप जब भी question करते हैं इस टाइप के concept से तो हमारे पास data इस form में होना चाहिए तो यह तो हमारे पास quarterly average आप इस quarterly average से data वापिस इस form में लिखना पड़े तो इस form में कैसे data लिखते है वह मैं आपको समझाने कोशिश करूँगा यह जो data दिया मैं आपके सामने लिखा हुआ अब इसको कैसे इस टेबल की form में convert करेंगे इसके trick होती है यह समझने की जरूत आप देख रहें सुन यहां पर जो डेटा है उसमें 12 का increment हो रहा है सुन 12 12 का increment हो रहा है इसका मतलब हर quarter में क्या हो रहा है सुन चुकि हमारे पास एक साल में चार quarter और एक साल में 12 बढ़ रहा है तो एक quarter में किता बढ़ेगा सुसन यहां पर क्या करेंगे 12 divided by 4 तो यह 3 आ जाएगा मतलब हमारे पास यहां पर हर quarter में 3 का increment हो रहा है और भाई 3 3 का increment होगा तभी तो हमारे पास यह 3244 44 56 ऐसा होगा अब जो भी हमारे पास 32 इसको या रिखना है अब इस तीन बढ़ रहा है तो हम क्या करेंगे 1.5 इदर क्या करेंगे 101.5 इदर क्या करेंगे plus करेंगा तो हमारे पास 18.5 हो जाएगा और इसमें必 ho अब नेक्स हमारे पास यहां पर 3 By Rocky क्रेंगे किनि तेन बढ़ रहा है तो स्राइब 66.5 यहां माइन करेंगे तो यह एप्वे Самर पास आस तो यह हमारे पास लेधा नहीं करने माले 44 में एच्छली करना क्या चाहरे हो अब मेरे भाई में आपको बताना चाहरे यह टो टो यह तो हम ऐसा करना चाहरे ताकि हमारे पास यहां पर क्या जाहे जो भी trend value उसकी साब से मारे पास यहां पर data आजा राइट ताकि हम लोग क्या कर रहे हैं इसकी trend value निकाल पाएं तो सुन यह हमारे पास क्या है यह एक नई टेबल बन जाएगे अब इस नई टेबल से हम आगे क्या calculate करेंगे आपको समझाता हूं सुन यह हमारे पास original data है यह हमारे पास क्या है सुन trend value है हर एक quarter की trend value है यह हमारे पास इसकी original value है अब इन दोनों का ratio निकालने के लिए हमारे पास यह जो है यह हमारे पास original data है यह हमारे पास क्या है सुन इसकी trend value है अब हमारे पास क्या करेंगे 36 upon 27.5 into 100 तो यह हमारे पास क्य पास थर्टी एट अपन थर्टी नाइन पॉइंट निया इस तरह से हम यहां पर कर देंगे हरे का हम यह पर ट्रेंड रेश्यो निकाल देंगा यह क्या आगा सुनिष का ट्रेंड रेशियो आजाएगा अब यह करने के बाद तो हमारे पास जो ट्रेंड टू मुविंग एवरेज वाला कंसेट वह यहां पर अपलाई हो जाएगा राइड अल्टीमिटल यह टेबल निकालने के लिए हमारे पास यह दोनों हमें करने पड़ है देखो यह हमारे पास ओरिजिनल लेटा था यह हमने क्या करा स्टेट लाइन फिट करने के बाद जो ट्रेंड वेल्यू आए उसको हमने डिस्ट्रिबूट करके हमारे पास एक ट्रेंड वेल्यू निकाले इन दोनों का जो रेशियो है उससे हमारे पास यह टेबल बनी अब to trend ratio निकालना है तो इसके लिए आपको क्या करना है यह जिते भी हमारे पास mean आए इन सब को वापिस जोड़ दीजे और इन सब को जोड़ेंगे तो हमारे पास divided by four करेंगे तो यह आएगा इनका जो average आएगा वो हमारे पास आएगा 100.94 यह हमारे पास क्याएगा average का average आएगा अब हमारे पास यहां पर जो quarterly average है वो हमारे पास 101.08 है divided by 100.94 यह ऐसा आएगा 101.08 divided by 100.94 into 100 तो यह हमारे पास क्याएगा सिजनल वेरिशन आजाएगा या फिर हम इसको बोल सकते हैं सिजनल इंडेक्स हाना तो 100.13 आजाएगा इस तरह से 10.08 divided by 100.94 into 100 तो 103.11 आजाएगा इस तरह से हम यहां पर सिजनल वेरिशन निकालते हैं मैं आपको इस मैथल को फिर से conclude कर रहा चाहता हूँ जब भी हमारे पास question में data दे रखा है और आपको बोला जाएक ratio to trend method जो भी हमारे पास डेटा दा रखा उससे to moving average उससे बैटर रहता है यह इसका फाइदा पर सबस्क्राइब यहां पर सबस्क्राइब करेंगे तो बहुत सारी ऐसी जो variations होते हैं वह वहां पर exactly ले नहीं पाता है ना क्योंकि वहां पर हमारे पास जो ग्राफ आ रहा वह स्ट्रेट लाइन में आ रहा है या फिर ग्राफ है सब्सक्राइब नहीं कर पाता तो यह हमारे पास यहां पर क्या होता इसका बताइए लाइक करें शेर करें और चैनल को जरूर सस्क्राइब करें ऐसे और भी जो वीडियोस है वह आप यहां जाके देख सकते हैं और यहां जाके चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं अगर आप CSI, NET, GATE और ID से में एक्जाम की तेहरी करें और अपने basics को बहुत अच्छ झाल बाल